नमस्कार दोस्तों, मरुदर यत्री व्लोग के नई एपिशोड में आप सभी का स्वागत है मैं इस वीडियो में आपको दिखाँगा आसोत्रा दाम जहां दुनिया का दूसरा ब्रह्मा जी का मंदिर है जो खेताराम जी महराज ने बनवाया था पूरे विश्व में ब्रह्मा जी के दोई मंदिर है पहला मंदिर पुषकर में है और दूसरा मंदिर आसोत्रा गाउं में बना हुआ है जो खेताराम जी महराज द्वारा बनाया गया था यहां ब्रमा जी के मंदिर में फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी बिलकुल भी अलव नहीं है इसलिए मैं आपको इस मंदिर के बारे में ही जान करी दूँगा पांच मई 1984 में ब्रमा जी की मूर्ती इस मंदिर में इस्तपित की गई मानेता यह है दोस्तों कि ब्रमा जी का मंदिर बनवाने वाला चाहे कितना भी सिद्ध पुरुष और कितना भी ज्यानी क्यों न हो उसे मंदिर की प्राण परतिष्टा से पहले ही अपने प्राण त्यागने होते हैं इस तरह का ब्रमा देव को सराप मिला था और खेताराम जी महाराज ने जब ब्रमा देव के मंदिर का निर्मान करवाया तो मंदिर की प्राण परतिष्टा के 24 गंटे बाद उन्हें अपना शरीट त्यागना पड़ा और उन्हें इस बात की पुरी जानकरी थी पहले से इस तरह इस बव्य ब्रमा मंदिर का निर्मान हुआ महाराज खेताराम जी द्वारा खेताराम जी राजपुरुही समाज के महात्मा माने जाते हैं और इन्हें ब्रमा का उतार भी कहा जाता है खेताराम जी महाराज के बारे में कहा जाता है कि एक बार समदड़ी रेलवे इस्टेशन पर वो ट्रेन में यात्रा कर रहे थे तो टीटी ने उन्हें निचे उतार दिया था और वो वहीं पर बैठ कर तपश्या करने लग गए और उन्होंने योग विद्या से पूरी ट्रेन रोग दी थी और जब टीटी को इस बात का ग्यान हुआ तो उसने उनसे माफी मांगी और महराज को ट्रेन के अंदर बिठाया तब जाकर वो ट्रेन वहाँ से रवाना हो सकी जब भी आप खेताराम जी महराज की कथा सुनेंगे तो उसमें इस बात का जिक्र आपको जरूर मिले गया तो दोस्तां ये है स्री ब्रह्मा जी का मंदिर जो खेताराम जी महराज में बनवाया था ये यहां का पार्किंग विश्टल है आप यहां पर गाड़ी पार्क करके मंदिर में दर्शन के लिए जा सकते हैं सामने के और प्रसाद की दुकाने मनिवाई है जहां से आप प्रसाद लेकर मंदिर में जा सकते हैं तो आईए मैं आपको दिखाता हूँ ब्रह्मा जी का मंदिर ये आगे शिवाना से आने वाली मुख्य सड़क है जो आगे बालो उत्रा आईविप तक जाती है और ये सामने के और प्रह्मा जी का मंदिर है मुख्य आईवे रोड पर ही बने हुआ है दाम है ये ये शरी प्रह्मा जी का मंदिर आसोत्रा दाम इस मंदिर के अंदर का कुछ दुर्श्य है कि सामने जो आप आती देख रहे हैं यही ब्रह्मा देव का मंदिर है और सामने की और महादेव जी का दुना बना हुआ है ये ब्रह्मा देव का मंदिर है इसके अंदर सामने जाते ही आपको ब्रह्मा जी की मूर्ती दिखाई देगी अंदर फोटोग्राफी और वीडियो अगर अलव नहीं है इसलिए मैं आपको मूर्ती के फोटोग्राफ दिखा दूँगा यह सामने महादेव जी का दुना है जहाँ पर श्री खेतराम जी महाराज तपरश्या करते थे जो आप मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं यह श्री खेतराम जी महाराज दूआरा दिये गए उपदेश है तो दोस्तों हम मंदिर के अंदर दर्शन करके आ चुके हैं साम का वक्त हो चला है और सामने खुबशूरत बजार दिखाई दे रहा है जहाँ से आप खरीदारी कर सकते हैं तो दोस्तों यह था ब्रह्मा जी का मंदिर असोत्रा वीडियो को लाइक और चैनल मरुजर यात्रिवलो को सब्सक्राइब परें इतने बाद मिलता हूँ आगे एक और नए वीडियो के साथ तक तक लिए बने रहें बाए झाल